नमस्कार दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आपका मद्द प्रदेश के करेंट अफेर्स में साथ ही में राष्टी और अंताराष्टी ख़वर भी हैं, इसमें देखते हैं और ये जो करेंट अफेर्स आपका 31 अगस्त से लेकर के 2 सेतंबर का है, एक सिप्टेंबर को हमारा संडे रहता है बीच में करेंट अफेर्स नहीं थी, सिर्फ एक ख़वर थी, जो कि आपको मैं आज बता दूँगा कौन सी थी इसके लावा कोई भी ऐसी ख़वर नहीं थी, जो मद्द प्रदेश के पॉइंट अफ व्यू से जो हमारे एक्जामस होते हैं, जिरूरत हो इस वज़े से उस दिन का गैप हो गया, आगे बढ़ेंगे, मैं हूँ नीरेश और आप सबी काज के करेंट अफेर्स में सौगत करता हूँ और आप सब के लिए पहली मात पूर्श उचना ये है, कि यदि कुछ टेलिग्राम को लेकर का भी खबरें आ रहें थी कि वो हटेगा, और उसके जो ओनर है, डिरेक्टर है, एक तरह से यह कहा जाए, कि उनको गिरफतार कर लिया था, कुछ जो भी इसूस रहे हो, फैनेंसल अलग केश है, फिर भी एक्जाम गुरुजी का चैनल काफी पहले क्रियेट कर दिया गया था, सोसल मीडिया में उसकी ज्यादा तर इंफोर्मिशन नहीं थी, यह दिये, आप एक्जाम गुरुजी के चैनल को जो वाटसप चैनल, आप सभी लोग ज्यादा तर हम लोगों को कई बार सोसल मीडिया बहुत सारे क्या करने होते हैं, हैंडल करने होते हैं, तो सबसे अच्छा सुझावे रहता है, वाटसप आज की डेट में लगभग लोग यूज करते हैं, ठीक है, और सभी उम्रे के लोग आजकल यूज करने लगे हैं वाटसप, और एक सिंगल प्ले पीडियाफ हो, तो ऐसी खबरे चल रहे हैं कि आने वाले समय में इसको बंद किया जा सकता है, भारा सरकार भी इस चीज़ों को ले करके क्या कर रही है, थोड़ा ज्यादा ध्यान दे रही है, अब शक भी है, कई गत्वीदियां उसकी बहुत अच्छी नहीं रही है, तो य यह QR कोड हमने डाला हुआ है, आप इसको सकैन करके डारेक्ट चैनल फालो कर सकते हैं, या हमारा जो नीचे दिया गया नंबर है, डालेट वाला, इसमें आप वाट्सअप कर दीजे, चैनल वाट्सअप चैनल लिंक करके, तो आपके पास वहाँ पे मैसेज के त्रू लिंक भेज़ दी जाएगी, आप इसको फालो कर सकते हैं, एक्जाम गुरुजी उस पे बहुत सारी बहुत अच्छी गत्विधिया कर रहा है, हम कोसिस कर रहे हैं कि आपके एक्जाम से रिलेटेड वहाँ पे MCQs डाले जाएं, प्रिवेस यर काई वे कॉस्चन्स डाले जाएं, साथ ही साथ वहाँ पे जो भी गौर्रमेंट की एक्टिविटीज होती हैं, वो भी आपको वहाँ पे डाली जाएं, और कुछ आर्टिकल्स वगेरा होते हैं, निज आर्टिकल्स जो बहुत अच्छे होते हैं, जो कि हमारे मेंस के एक्जाम के परपच से भी बहुत जरूरी होते हैं, हमारा एक तरह से यह कहिए कि दिमाग खुलता हूँ उनको पढ़कर के, तो ऐसे आर्टिकल्स भी वहाँ लगातार डाले जाते हैं, तो आप चैनल फालो कर सकते हैं, हाँ केवल एक्जाम से रिलेटेड गतिविधियां होती हैं, वहाँ पर अनवश्चक चीज़े या आप सोचेंगे कि अनवश्चक content मिलेगा, तो ऐसा कुछ नहीं रहता, नहीं टेली ग्राम में रखते हैं, नहीं यहां रखते हैं, हमारा फोकस सिर्फ एक्जाम पे है, और उसको बहुत ही strictly follow कर रहे हैं, सार्थी प्रोग्राम आप जॉइन कर सकते हैं, ज्यादा जानका है, उसको हम लोग revised करेंगे, तो यहां से सुरवात होती, एक comment जरूर आया था, English medium के लिए, तो देखते हैं, उसको कैसे करेंगे, उसको भी जल्दी हम follow करेंगे, और पहली बात तो यह पिछले दिन हमने जो पढ़ा था, कि भारती मसाला बोड का मुख्याल है कहा है, तो ए International Institute है, जो इसका आयोजन करता है, railway board के अध्यच और मुख्य कारकारी दिकारी के रूप में, पहली महिला कौन है, नियुक्त होने वाली, तो वो जया वरमा सिनहा है, सतीज जी के अभी नियुक्ती हुई है, इसमें, इस वज़े से वो क्याते खबरों में बने हुए थे, सबसे उची चोटी माउंट के ले मजारो, सफलता पूर्वक चढ़ाई की है, और अच्छी बात ये है कि ये मद्द प्रदेश रासन के टूरिजम बोर्ड में क्या है, काररत है, राश्टी सिक्षक पूरशकार, प्रदेश के कितने शिच्चुकों को समानित किया गया है, तो दो लोगों को मद्द प्रदेश के, जो की दोनों की दोनों आई टी आई कौले से संब्द रखते हैं, इस बर्स का रास्टी इस्तर का सिक्षक पूरशकार मीला है, पाच सितंबर को ये दिया जाएगा, शुरुवात करेंगे आज के करण्ट अफेर्स की कि, पेरिस पै अच्छा प्रदर्शन करनी, वैसरे की जितनी भी पैरा गेम्स होते हैं, उसमें इनका प्रदर्शन बहुत ही अच्छा होता है, और अवनी लख रहना है कि अभी पैरिस का पैरा ओलम्पिक होता है, वहाँ पे महिलाओं में, दस मीटर एयर राइफल में, शूटिंग में, जिसमें इन्होंने गोल्ड हासिल किया, इसके पहले टोक्यों में भी ये गोल्ड जीती थी और लगातार खबड़ों में रही है, और इनकी रीड की हड़ी नहीं, इनकी तूट गई थी कारदूर गटना में, राजस्थान की रहने वाली हैं, और लगातारी काई बार बीच बीच में होस्पेटलाइज भी होती रहती है, फिर भी इनकी प्रैक्टिस बंद नहीं होती और इन्होंने गोल्ड जीता है, बहुत अच्छी एक तरह साप ये कि इनकी रेगुलर्टी है, और एक डेडिकेशन है अपने कारिक प्रती, जो इनको श्रण पदक लेकर के आ रह प्रतन का इसको दर्जा दिया गया भी हाली में, यह जो है नवीन, नवीकरणी, सोलर एनरजी की बात हो रही है, तो यह नवीन, नवीकरणी मंतराले, जो होता है, उरजा मंतराले के इन सरकार का, उसके अंतरगात आता है, 2011 में स्थापना होई ति लगवग जितने भी ये कारे करती है, हमारे अच्छे उर्जा को बढ़ावा देने के लिए, देखे नवरतन का जब दर्जा इसको दे दिया गया है, तो इसको फाइदा क्या होगा, सबसे पहली बात तो यह कि अब केंज प्राधिकरण के अनुमोधन की, इनको अवश्रक्ता के बिना भी, ये अवश्रक्ता करने का इनके पास अनुमत ही रहेगी, एक हजीब लेकिन वह एक हजार करोड से कम होनी चाहिए, अब ये क्या है कि जो विदेशी साहएक कंपनियां हैं, या जो अनका उद्दम हैं, उनके साथ एक साहएक कंपनियों के रूप में क्या कर सकता है, ये इस्था उर्जा के छेत्र में कोई organization या कोई company काम कर रही है, वो ठीक नहीं चल रही है, इनको विले करना है, उसके साथ उसको क्या करना है, अधिग्रहन करना है, परचेश करना है, तो अब इनको उसके लिए केन सरकार की इस प्रकार की कोई आवर्शक्ता नहीं रहेगी है, डारेक मामलों की cabinet समिती होती है, सिर्फ उससे मंजूरी के आवशक्ता होगी, इनको केंदरी cabinet से मंजूरी लेने की इनको क्या होगी आवशक्ता नहीं होगी, financial department की जो cabinet होती है, वो बैठक करेगी और इसको क्या करेगी, permission दे लिए, यह एक तरह से आप यह कह सकते हैं, कि बहुत सा अलग स्रेडियों में बाटा गया, यह सब कुछ net worth के आधार पर depend करता है, कि वो जो organization है, उसकी net worth yearly कितनी है, कितना फायदे में चल रही है, इन सब चीजों के बाद सरकार जब ध्यान देती है, तो mini रतन एक format लाए गया था, जिसमें स्रेडि एक और स्रेडि दो होते हैं, तो जो पहले mini रतन में आते हैं, उसके बाद आजाते हैं, नव रतन में, तो देखें, नव रतन का पहली बाद तो mini स्रेडि में आपका पहले number 1 का दर्जा होना चाहिए, रेटिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए, अलग-अलग रेटिंग के लिए अंक होते हैं, तो आपक प्रति सेयर कमाई में आपको 10 अंक मिलने चाहिए, सुद्ध पूझी लाब में, यानि आपने जो पूझी गत निवेस, यानि जो अपने capital वहाँ पे लगाई है, उसमें आपको actual profit जो होना चाहिए, उसमें आपको 25 points मिलने चाहिए, manpower में जो आपकी लागत लगती है, यान सारिच जब आप follow करते हो, और उस पे 60 अंक आप हासिल करते हो, उससे अधिक करते हो, तो जा करके आपको 9 रतन का दर्जा मिलता है, next step आपका होता है, महारतन का, ठीक है, आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे हम अगले प्रश्न की की, कि Global Fintech Festival आयोजित किया गया है, 2014, यह कहां आयोजित किया गया है, यह आयोजित किया गया है, मुंबई में, प्रदान मंतरी के द्वारा इसकी सुरुवात की गई है, और जो वागा GEO World Convention Center है, अभी कावी खबरों में रहा है, ठीक है, साधी बारात का महौल यहीं पे था, GEO World Convention Center में ही, जो बारात का भब आ आयोजित किया गया था, वो यहीं किया गया था, तो अब यहां पर सरकार का यह Global Pintech Festival भी आयोजित किया गया है, तो यह क्या है, जो पेमेंट काउंसिल आफ इंडिया है, National Payments Corporation आफ इंडिया है, यह सम्मिल करके इसका आयोजित करते हैं, सरकार का उद्देश क्या है, इसको इसमें सरकार का उद्देश यह है, कि हम सभी जो डिपार्टमेंट्स होते हैं, उनको बुलाते हैं, और हम अपनी प्रगति हो रही है, उन सभी को अपना प्रदर्शित करते हैं, कि हां, आमारी ग्रोथ इस रेड पे चल रही है, तो उससे रिलेटेड जो भी संस्थान होते जब वो आते हैं, तो सरकार अपना पच्छ रखती वहां पे, और बैंकर वगेरा, उद्दोग जगत के सभी छेत्रों के लोग आते प्रतिबागी आते हैं, शमलित होते हैं, और वहां पे जो भी कुछ नया किया जाता है, जो भी नई टेक्नलोजी जल रही होती हैं, उन से रिलेटेड वहां पे एक तरह से आप उस कह सकते हैं, कि आप अपडेट्स होते हैं, और आगे भविश क्या उन सब चीजों पर विचार किया जाता है, ठीक है, तो यह फैनांस और टेक्नलोजी दोनों मिलकर से बनता है हमारा क्या, फिन टेक्न टेक, एप से फाइनस, फाइ उसे एकाउंट पर, तो यहां पर सभी प्रकार के जो संस्थान होते, वो आ करके बैंकर वगेरा बैठते हैं, बात करते हैं, नई नगिजिक तेक्नोलोजी को देखते हैं, कि भविश में हम लोग क्या-क्या नया कर सकते हैं, आगे की तरह बढ़ेंगे, बात करेंगे, अग साइदा ये है कि एक बड़े इस तर पे इसको आयोजित किया जा रहा तीस सितंबर से स्टार्ट हो गया ता आज की डेट में खतम हो जाएगा यह प्रोग्राम और यहां पर हमारा देखे परेटन बढ़ाने का सरकार का उद्देश है कि जादस जादा परेटक मद्द प्रदे के जो नेशनल टाइगर रिजर्व हैं वो भी परेटन के रूप में इस्तमाल किये जा रहे हैं तो अब दीरे दीरे पेच का सबसे जादा नाम चलता है पन्ना टाइगर रिजर्व भी इसमें टॉप पे चलता है तो इन सब जगहों पे क्या करने परेटन बढ़ाने के यह लगातार खबरों में बनी रहती है है जबलपुर की रहने वाली है कांग सबसे जीता है और इनोंने इतियास रहाचा है क्योंकि ये मद्द प्रदेश की पहली महिला खिलाडी है जिन्होंने पेरालंपिक में कोई पदक जीता है पेरालंपिक का जो आयोजन किया जा रहा है 28 सगस से लेकर 8 सितंबर तक चलने वाला है और जो रूबीना फ्रांसीस है इन्होंने वुमेंस की 10 NMR पिस्टल SH1 इवेंट में कान से पदक जीता है और देश को नहीं प्रदेश से लेकर के देश तक को इन्होंने गरवानमित किया है ये हमारे हाँ जबलपूर की रहने वाली है 2015 में राजक खेले का अदमी से जूड़ी थी ये उनका दूसरा पैर अलम्पिक था पिछले वाले टोकियो में थोड़ से चूग गई थी लेकिन इसके पहले भी 2017 में और 2018 में ये दो बार जूनियर रिकार्ड इन्होंने बनाया है और एक बार इन्होंने बस 2018 फ्रांस वर्ड रिकार्ड की बराबरी की थी अंतर राष्टी प्रत्युक्तावम इन्होंने तीन स्वन पदक, दो रज़त पदक, एक कांस पदक जीता है राष्टी इस तर पे ये लगातार 13, 3, 1 के साथ 17 पदक इन्होंने जीते हैं तो अंतरराश्टी इस्तर पर भी इन्होंने बहुत सारे पदक पहले जीते हुए थे लेकिन बात की जारी है ओलम्पिक यानि पहली बार पदक जीता है और मदप्रदेश की पहली मैला खिलाड़ी भी है तो इस वर्स इनको बहुत सारे सम्मान भी मिलने वाले हैं तो रुबी साचर परिवार के माध्यम से क्या करेंगे कि श्लोगन के माध्यम से जाग रुख करेंगे शिक्षा को ले करके इस प्रकार से मना जाएगा साथ चर्था सब्ता है पिछले दिनों हमने आप से एक प्रशन पूचा था हाला कि दो प्रशनों को उत्तर रहे गया था कमिट्मेंट किया गया था कि हम आपको उसके बारे में कालिशन्द की सहक नदी हो गई गुना की तरफ आपको देखने को मिलेगी स्वभाविक रूप से पिरे जाकर के राजस्थान में मिल जाएगी और यह अंतर प्राइड इपी नदी है और इसके जो एंसर आय थे राहूल सिंग ठाकुर के आय थे रीवा से रवी के आय थे गीत अंजली कुश्वाय ने भी दिया था इसका कालिशन्द ब्रजेस महर बहुत दिनों बाद एक्टिव हुए है और इन्हों ने भी इसका एंसर दिया था आप सभी का इसमें एंसर मि जाती है ठीक है तो यह बात हो रही थी किसकी घोड़ा पचार नदी के मैंने आपसे बताया था कि दो नदियां जो थी उहां पर दो पर्योजनाओं की शुरुवात किये गए थी किसके द्वारा प्रधान मंत्री के द्वारा ये नदी खबरों में क्यों थी अभी यहां पर ए जुर घटनाएं हो गई है सरकार के द्वारा पुल के निर्माण न करने के कारण तो इस वज़े से यह खबरों में बनी रही है काली सिंध नदी की बात करें तो यह देवास का जो बागली गाव है वहां के पास से निकलती है और यह बिंदन परवतमाला की छित्र के जाता है और चंबल की सायक नदी राजस्तान कोटर के पास जाके चंबल नदी पर यह मिल जाती है ठीक है और घोड़ा पचाड नदी काली सिंध की बात कर रहे थे घोड़ा पचाड किसकी है काली सिंध की सायक नदी 278 किलोमेटर की लंबाई किसकी बात हो रही है काली परियोजना की आप सभी ने इसका एंसर दिया था देखे पारस जो मध्यम सिचाई परियोजना है जिसका इन्योगरिशन प्रधान मंत्री के द्वारा किया गया तो उस टाइम उन्होंने हाइवेज वगेरा के बहुत सारी चीजों के उद्धगाटन किये थे यह बैतीर जो ल करके कुछ डिस्टिब्यूट्स हैं जो लोग हैं आपत्ती दर्ज कर रहे हैं कि पूरी नहीं की गई है वो एक अलग विशह है याद रखना है कि जो पारस जो सिचाई पर योजना है यह तापती नदी पर बनाई गई है ठीक है यह मल्टी पर्पर्पस योजना है सिंचित भी होगी साथ में विद्धत का उत्पादन भी होगा इसमें ठीक है और साथ ही में इसमें क्या किया जाएगा सिचाई यह और आगे चल करके इसमें परेटन को लिखर के भी सरकार ने बनाया था कि वह आप एक प्रोजेक्ट बनाएंगे बात की जाए तापती नदी की रहेगा देखे इसका संस्कृत सब्द से जुड़ा हुआ मुलता है इस सब्द का मतलब होता है तापी माता की उत्पती इसकी लंबाई 724 किलोमेटर है 30,000 वर मिटर की छेतर में बैती है और इन कई बार पेपर में पूच्छा बिचा चुका है निमने से कौन सी हिंदू मा बहتी है और फिर जा कर की यह वहां से होते हुए जाती है गुजरात में जो सूरत आता है वहां पर जा करके क्या कृती है वहां मैदान में निकल जाती है यह निवां पर मैदानों गी लियाहकों का अनुसर होगा इस प्रकार का जो करवाता वहां पे जाकर कैसे तापी नदी मिल जाती है इसको वर्भ सावर का प्रविस द्वार का जाता है ठीक है यह जो है नर्मदा नदी के यहां से हमारी बैती है और बात करी जाए तो इसकी सहायक नदी के गिरना पंजहरा पूर्णा जो की महाराष्ट की तरफ यानि दच्छड की तरफ बैती है ये इसकी सहायक नदियां ये सब की सब महाराष्ट्रा की तरफ जाती है तापनी नदी की सहायक नदियां ये पिछले दिनों के प्र यह एंसर तो है लेकिन यदि यही प्रशन आपको आ जाता है नर्वदा और तवा के बारे में आपको तीन तीन बाते आप चाहूते हैं पर बता सकते हो एंसर अभी को करना है हमारे बहुत सारे facts एक-एक single single question से मजबूत होते हैं कुछ current affairs नहीं होता हमारा एक तरह से static gk भी हमारा दीरे-दीर क्या होता जाता है complete होता जाता है जारी के शाथ share करिए हम जाकर के बहुत ही कम अंकों में फिर से टिक जा रहे हैं हमाई current affairs की उसको धीरे-दीर क्या करना है बढ़ाना है मिनत करते हैं कर्श में प्रड़ एक यझारी करते हैं जाएके जारे-चाहिका अबाटरी को स्थ़प्टा नहीं जाएके प्राइब होता